हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Edu Humsafar, सफ़र सफलता की और। फ्रेंड्स, आज इस सेशन में हम लोग बिहार एसएससी सेकेंड इंटर स्तरीय एग्जाम यानी कि बीएसएससी द्वितीय इंटर लेवल एग्जाम के लिए Platform कोचिंग के रुक्मणी प्रकाशन द्वारा वॉल्यूम टू प्रैक्टिस सेट आया हुआ है, जो कि यह जो प्रैक्टिस सेट है इसमें कुल 20 प्रैक्टिस सेट दिया गया, जो कि यह 20 प्रैक्टिस सेट में से हम एक से लेकर 17 तक को कवर करा दिए हैं। अगर अभी तक आप नहीं देखें तो हम इसके लिए अलग से प्लेलिस्ट बनानी है, आप मेरे चैनल पे चले जाइए और प्लेलिस्ट ओपन करके सभी सेट को लगा लीजिए। ये सेट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पिछले एग्जामों में देखा गया है कि इस प्रकाशन के जो सेट आया हुआ था उसे हूबहू क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था, इस वजह से ये सेट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बार भी इससे क्वेश्चन आने की बहुत संभावना है, क्योंकि इस बार जो है यह न्यू पैटर्न पर आधारित तैयार किया गया। तो चलिए शुरू करते हैं सेट नंबर 18 को। आइए देखते हैं सेट नंबर 18, इसको थोड़ा जूम कर लेते हैं ताकि आप लोग को आसानी से दिख पाए। तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या देगा। तो पहला क्वेश्चन दिया गया है, दिया गया है कि हाल ही में साहित्य के लिए यूनेस्को का क्रिएटिव शहरों की सूची में भारत के किस शहर को शामिल किया गया है। अगर आप इसका आंसर पहले से जानते हैं तो आंसर को आप सभी कमेंट करते हुए चलिएगा, इससे आप सभी का रिवीजन भी होता चलेगा और साथ साथ में जो एक्सप्लेनेशन करेंगे उसे भी आप सभी ध्यान से सुनिएगा। तो आइए देखते हैं इसका बताइए आंसर क्या हो जाएगा। हाल ही में साहित्य के लिए यूनेस्को की क्रिएटिव शहरों की सूची में भारत के किस शहर को शामिल किया गया है? यह जो शामिल जो किया गया कोझिकोड को, इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, जो कि यूनेस्को की क्रिएटिविटी शहरों की सूची में भारत के कोझिकोड जो है उसके साहित्य के लिए और ग्वालियर शहर जो है संगीत के लिए शामिल किया गया है। वही क्वेश्चन पूछ देगा वर्तमान में भारत में कुल कितने यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है? तो यह वर्तमान में भारत में कुल बयालीस यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया नवंबर 2023 में चौवनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि नवंबर 2023 में चौवनवा भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो इसका आयोजन जो किया गया था गोवा में किया गया था। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया हाल ही में किस पूर्व यूएनओ महासचिव को संयुक्त राष्ट्र में 2023 दिवाली पावर ऑफ वन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि हाल ही में कौन से पूर्व यूएनओ महासचिव हैं जिनको संयुक्त राष्ट्र में 2023 दिवाली पावर ऑफ वन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? यह जो सम्मानित जो किया गया वो बान की मून को, इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि भारतीय सेना द्वारा किस ऑपरेशन के तहत के लद्दाख में रहने वाले बच्चे के लिए कई कल्याणकारी गतिविधियां चला रही है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि भारतीय सेना के द्वारा किस ऑपरेशन के तहत लद्दाख में रहने वाले बच्चों के लिए कई कल्याणकारी गतिविधियां चला रही है? तो यह जो चला जो रहा जा रहा है वो ऑपरेशन सद्भावना के तहत, इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया कि वर्ष डैश में छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड राज्यों का गठन हुआ था। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि किस वर्ष में छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड राज्य का गठन किया गया था? तो यह जो गठन जो किया गया था वह 2000 ईस्वी में किया गया था। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। जो कि यह छत्तीसगढ़ का गठन कब किया गया था? तो छत्तीसगढ़ को 1 नवंबर 2000 ईस्वी को छब्बीसवां राज्य के रूप में बनाया गया था। वही यहाँ देगा उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य जो है इसे 9 नवंबर 2000 ईस्वी को सत्ताईसवां राज्य के रूप में बनाया गया था। वही यहाँ देगा झारखंड। झारखंड जो है यह 15 नवंबर 2000 ईस्वी को अट्ठाईसवें राज्य के रूप में बनाया गया था। तो यह 2000 ईस्वी में तीनों राज्य का गठन किया गया था, तो कि इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन हम लोग देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया, निम्नलिखित में से किस शहर को भारत में महलों का शहर द सिटी ऑफ पैलेसेज के रूप में जाना जाता है? बताइए इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा कि भारत का कौन सा शहर है जिसे महलों का शहर कहा जाता है? तो यह जो कहा जाता है वह कोलकाता को कहा जाता है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। वही यहाँ देखा जयपुर। जयपुर जो है जिसे पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। वही लखनऊ जो है इसे नवाबों का शहर कहा जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया, निम्नलिखित में से किस शहर को the queen of the Arabian sea के नाम से जाना जाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि कौन सा शहर है जिसे the queen of the Arabian sea के नाम से जाना जाता है? तो यह जो जाना जाता है कोची को, जो कि कहाँ पे स्थित है? तो यह केरल में स्थित है। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया कि एस टी पी पी का पूरा रूप क्या होता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि एस टी पी पी का पूरा रूप क्या होता है? तो इसका पूरा रूप जो होता है सुपर थर्मल पावर प्लांट होता है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। तो कि यही क्वेश्चन पूछ देगा भारत में सबसे अधिक विद्युत ऊर्जा का उत्पादन कैसे होता है? तो यह जो होता है ताप संयंत्र द्वारा होता है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया संयुक्त राष्ट्र संघ के किस महासचिव को मरणोपरांत नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि संयुक्त राष्ट्र संघ के किस महासचिव को मरणोपरांत नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो यह जो दिया गया था ड्रैंग हैमर सोल्ड को दिया गया था। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। जो कि इन्हें कब यह पुरस्कार दिया गया था? तो इन्हें यह पुरस्कार जो है उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में दिया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि 10 से 17 दिसंबर 2023 दिल्ली में आयोजित पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में शीर्ष स्थान हासिल किया। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि 10 से 17 दिसंबर 2023 दिल्ली में आयोजित पहले खेलो इंडिया पैरा गेम्स में शीर्ष स्थान किसने जारी किया है? तो यह जो किया गया वो हरियाणा ने। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया, हाल ही में निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय महिला cricketer ICC hall of fame में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई हैं? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौन से भारतीय महिला क्रिकेटर जो है जो कि आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल हो शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला क्रिकेटर बन गई है? तो यह जो बनी है यह डायना एडुलजी। इसका जो आंसर जो जाएगा वो सी नंबर हो जाएगा। जो कि यही क्वेश्चन पूछ जाएगा पुरुष में किसे शामिल किया गया? तो पुरुष में जो है वीरेंद्र सहवाग को ICC hall of the fame में शामिल किया गया है।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला बारह नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है, दिया गया है कि विश्व का पहला कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई सुरक्षा संस्थान किस देश में स्थापित किया जाएगा? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि विश्व का पहला कृत्रिम बुद्धिमत्ता एआई सुरक्षा संस्थान जो है वह किस देश में स्थापित किया जाएगा? तो यह जो किया जाएगा वह ब्रिटेन में। इसका जो आंसर जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कॉमनवेल्थ का मुख्यालय कहाँ है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कॉमनवेल्थ जो है उसका मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो इसका मुख्यालय जो है लंदन में है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा, जो कि कॉमनवेल्थ उसी को राष्ट्रमंडल कहा जाता है, जो कि इसका मुख्यालय इंग्लैंड के लंदन में स्थित है, जो कोई मालबोरा हाउस में स्थित है। याद रखिएगा क्वेश्चन पूछ देगा कि यह कौन से हाउस में, तो मालबोरा हाउस में, जो कि राष्ट्रमंडल में कुल कितने सदस्य देश है? तो इसमें कुल सदस्य देश जो है चौवन देश हैं। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है किसे प्रधानमंत्री कार्यालय के निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? किसे प्रधानमंत्री कार्यालय के निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया? तो यह जो नियुक्त जो किया गया श्वेता सिंह को, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। वही यहाँ देगा प्रमोद कुमार मिश्रा। प्रमोद कुमार मिश्रा जो है यह प्रधानमंत्री के प्रमुख सचिव और प्रधान सलाहकार हैं। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है दिल्ली सल्तनत काल में तबाकत ए नासिरी की रचना किसने की थी? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि तबाकत ए नासिरी जो कि दिल्ली सल्तनत में रचित एक पुस्तक है जिसकी रचना किसके द्वारा किया गया था? यह जो किया गया था मिनहाज उल सिराज द्वारा। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, जो कि मिनहाज उल सिराज ने तबाकत ए नासिरी की रचना फारसी भाषा में किए थे। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि मैथ्स का क्वेश्चन है, जो कि इसका सॉल्यूशन जो आपको पीडीएफ में दे जाएगा। पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे Telegram चैनल या whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन इकतीस नंबर जो कि दिया गया किस राज्य ने पवन लॉन्च किया है जो एक अद्वितीय समुदाय आधारित कार्यक्रम है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौन सा राज्य है जहां पवन लॉन्च किया गया जो कि एक अद्वितीय समुदाय आधारित कार्यक्रम है? तो यह जो लॉन्च किया गया छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा, इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है 1928 ईस्वी में साइमन कमीशन भारत में किस उद्देश्य से आया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि 1928 में साइमन कमीशन जो था भारत में आया था, उसका उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य जो था प्रशासनिक सुधार पर विचार के लिए। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, क्योंकि भारत शासन अधिनियम 1919 में यह प्रावधान था कि 10 वर्ष के बाद इसकी समीक्षा के लिए एक आयोग का गठन किया जाएगा, जो कि इस अधिनियम की समीक्षा हेतु 8 नवंबर 1927 में साइमन आयोग का गठन किया गया था। जो कि यह जो साइमन कमीशन जो था जॉन साइमन के अध्यक्षता वाले इस आयोग में कुल सात सदस्य थे। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया कि आत्मीय सभा के संस्थापक कौन थे? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि आत्मीय सभा जो है इसके संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक जो थे राजा राम मोहन राय थे। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। जो कि क्वेश्चन पूछ देगा कि यह आत्मीय सभा का गठन जो है राजा राम मोहन राय कब किए थे? तो यह जो किए थे वह 1815 ईस्वी में किए थे। वही 1828 ईस्वी में राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म सभा की स्थापना किया गया था। याद रखिएगा क्वेश्चन पूछ देगा ब्रह्म सभा की स्थापना जो है राजा राम मोहन राय द्वारा कब किया गया था? तो 1828 में। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है मुगल बादशाह जहांगीर ने आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी किस भाषा में लिखी थी? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि मुगल बादशाह जहांगीर जो थे उनकी आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी किस भाषा में लिखी गई थी? तो यह जो लिखा गया था फारसी भाषा में। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष निम्न में से कौन थे? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि उन्नीस सौ तिरपन में गठित राज्य पुनर्गठन आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसके अध्यक्ष जो थे वह सैयद फजल अली थे। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया, निम्न में से कौन सा एक शेष दूसरे में मेल नहीं खाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसमें बताना है कि शेष एक दूसरे से मेल नहीं खाता, इसमें कौन सा एक भिन्न है? तो देख लेते हैं, पहले देखिए कथक कली दिया गया, उसके बाद भांगड़ा दिया गया, उसके बाद कच्ची कुचिपुड़ी दिया गया और भारतनाट्यम दिया गया है। यहाँ जो दिया गया है इसमें जो भांगड़ा जो है अन्य तीनों से मेल नहीं खाता है। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। जो कि भांगड़ा जो है वह लोक नृत्य है तथा कथकली, कुचिपुड़ी और भारतनाट्यम जो है यह शास्त्रीय नृत्य है, इस वजह से यह अलग है। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जैन धर्म के एक संप्रदाय है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसमें बताना है कि जैन धर्म के एक संप्रदाय इनमें से कौन सा है, तो इसमें जो हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, दिगंबर जो है जैन धर्म का एक संप्रदाय है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है मेघालय की गारो पहाड़ी निम्न में से किस फसल के उत्पादन के लिए जानी जाती है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि मेघालय की गारो पहाड़ी जो है वह किस फसल के लिए फेमस है? तो यह जो फेमस जो है वह संतरा के लिए। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। जो कि मेघालय का पठारी क्षेत्र जो है पाराद्वीपीय पठार का ही पूर्वी विस्तार है, जो कि मेघालय पठार में पश्चिम से पूर्व की ओर क्रमशः गारो, खासी, जयंतिया तथा मिकिर आदि पहाड़ी अवस्थित है। यह तीन जो पहाड़ी जो है बहुत फेमस है, गारो, खासी और जयंतिया, जो कि कहाँ पे स्थित है? तो यह मेघालय में स्थित है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, भारत का दक्षिणतम बिंदु है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो दक्षिणतम बिंदु जो है यह इंदिरा पॉइंट है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। वही यहाँ देखें इंदिरा कॉल, इंदिरा कॉल जो है भारत का उत्तरोत्तम सबसे उत्तर वाला बिंदु जो है वह इंदिरा कॉल है।
आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया the general theory of employment interested and money के लेखक कौन थे, जिसने अर्थशास्त्र की एक अलग शाखा के रूप में मैक्रो इकोनॉमिक्स का नींव रखी थी। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि the general theory of employment and integrated and money के लेखक कौन है, जिसमें क्या चर्चा किया गया है तो जिसे अर्थव्यवस्था अर्थशास्त्र की एक अलग शाखा के रूप में माइक्रो इकोनॉमिक्स की नींव रखी थी। तो यह जो रखा गया था इसका जो सही आंसर हो जाएगा जॉन मेनार्ड कीन्स थे। इसका जो आंसर जाएगा सी नंबर हो जाएगा, जो कि द जनरल थ्योरी ऑफ यह जो पुस्तक जो है इसका प्रकाशन कब किया गया था, तो इसकी प्रकाशन जो है 1936 ईस्वी में किया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया प्रशासन को नियंत्रित करने वाले भारतीय संसद की प्रमुख समिति है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि प्रशासन को नियंत्रित करने वाले भारतीय संसद की प्रमुख समिति कौन सी है? यह जो समिति जो है आश्वासन समिति है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, आश्वासन समिति। आगे क्वेश्चन देखते हैं, भारत में स्थानीय स्वशासी संस्थाओं के प्रति सजगता दिखाने के लिए निम्न में से किसे जाना जाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि स्थानीय स्वशासी संस्थाओं के प्रति सजगता दिखाने के लिए इनमें से कि, किसे जाना जाता है? तो यह जो जाना जाता है यह हो जाएगा लॉर्ड रिपन को। इसका जो आंसर जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि लॉर्ड रिपन के कार्यकाल का एक महत्वपूर्ण कार्य जो था अठारह सौ बयासी ईस्वी में स्थानीय स्वशासन पर सरकारी प्रस्ताव लाना था, जो कि इस प्रस्ताव के तहत ग्रामीण क्षेत्रों के लिए स्थानीय बोर्डों की स्थापना तथा नगर क्षेत्र में नगरपालिका स्थापित की गई थी। वही लॉर्ड रिपन के प्रस्ताव को स्थानीय स्वशासन संस्थाओं का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्वेश्चन पूछ देगा कि यह किसके प्रस्ताव को स्थानीय स्वशासन संस्थाओं का मैग्ना कार्टा कहा जाता है, तो यह जो कहा जाता है लॉर्ड रिपन के प्रस्ताव को कहा जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कि इल्बर्ट बिल विवाद निम्न से किससे संबंधित है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि इल्बर्ट बिल विवाद जो है वह किससे संबंधित था, तो यह जो संबंध जो था इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा, जो कि यूरोप के लोगों के मामलों की सुनवाई करने के लिए भारतीय न्यायाधीशों पर लगाई गई पाबंदी को हटाया जाना, इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त लिपि निम्न में से कौन से थे। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त लिपि कौन सी है। यह जो लिपि जो दिया गया पहला दिया गया ब्राह्मी लिपि जो कि है, अगला है खरोष्टी जो कि ये भी है, तथा अगला दिया गया अरमाइक जो कि ये भी है। तो उपयुक्त सभी हो जाएगा, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, जो कि अशोक के शिलालेख जो है कुल चार लिपियां में लिखी गई है, जो कि कौन कौन सी लिपि है, तो ब्राह्मी लिपि, खरोष्टी लिपि, अरमाइक लिपि और ग्रीक लिपि। जो कि अशोक के मनसेहरा और सहबाजगढ़ी बृहत शिलालेख की लिपि जो है वो खरोष्टी लिपि है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है हड़प्पा सभ्यता से संबंधित सही तत्व या तत्वों का पहचान करें। तो देख लेते हैं इसका पहचान करते हैं कौन सा इसमें सही दिया गया है। तो पहला दिया गया नगरीय सभ्यता थी जो कि सही है, अगला दिया कांस्य युगीन सभ्यता थी जो कि ये भी सही है, तथा अगला दिया आद्य ऐतिहासिक सभ्यता थी जो कि ये भी सही है। तो ये तीनों सही है, एक दो तीन, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि हड़प्पा सभ्यता में नगरों की उपस्थिति थी उसे नगरीय सभ्यता कहते हैं, जो कि हड़प्पा सभ्यता के लोग लिखने पढ़ने की कला से परिचित हैं तथा इसे आद्य ऐतिहासिक सभ्यता कहते हैं, जो कि हड़प्पा सभ्यता भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता थी। आगे जो क्वेश्चन दिया गया, जो कि मैथ्स का क्वेश्चन दिया गया, जिसका सॉल्यूशन जो आपको पीडीएफ मिल जाएगा। पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे Telegram चैनल या whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आगे क्वेश्चन हम लोग देखते हैं इकसठ नंबर, जो कि इकसठ नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है, दिया गया कि मक्का के सफ़ेद कली किस तत्व के कमी से होता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि मक्का के सफ़ेद कली जो होने लगता है वह किस तत्व के कमी से होता है, तो यह जो होता है वह जिंक के कमी से होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे हम लोग क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया, निम्न में से किस संविधान संशोधन अधिनियम ने सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा तथा संरक्षण प्रदान किया? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि कौन से संवैधानिक संशोधन अधिनियम है जिसके तहत सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा तथा संरक्षण प्रदान किया गया है। यह जो किया गया वो संतानवे संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया, निम्न में से संविधान के किस अनुच्छेद के तहत एक सरदार जी कृपाण को धारण कर सकते हैं। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि सरदार जी कृपाण धारण कर सकते हैं वह संविधान के किस अनुच्छेद के तहत। यह जो कर सकते हैं अनुच्छेद 25 के तहत। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि अनुच्छेद 25 के अनुसार क्या होता है, तो अनुच्छेद 25 के अनुसार सभी व्यक्तियों को अंतःकरण की स्वतंत्रता का और धर्म के अबाध रूप से मानने और आचरण करने और प्रचार करने का समान हक होता है। वही यहाँ देगा अनुच्छेद 21, अनुच्छेद 21 जो है प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का वर्णन किया गया है। वही यहाँ देगा अनुच्छेद 26, अनुच्छेद 26 जो है धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता का उल्लेख किया गया है। वही यहाँ देगा अनुच्छेद 19, तो अनुच्छेद उन्नीस एक में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता से संबंधित चर्चा किया गया है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, जो कि पूरे अनुच्छेद को पूरा एक से लेकर तीन सौ पंचानवे को आसानी से कैसे याद कर सकते हैं उसके महत्वपूर्ण अनुच्छेद के लिए हम अलग से वीडियो बना दिए। आप मेरे चैनल पे चले जाइए और सर्च कीजिएगा, उसमें अनुच्छेद से रिलेटेड वहाँ आपको मिल जाएगा। वहाँ एक बार देख लेने के बाद आपको अनुच्छेद से कोई भी कंफ्यूजन नहीं रह पाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया, निम्न से कौन भारत में सेनाओं के राजनैतिक प्रमुख हैं। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि भारत में सेनाओं के राजनैतिक प्रमुख कौन होते हैं, तो यह जो होते हैं वो प्रधानमंत्री होते हैं। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। जो कि भारत में राष्ट्रपति जो होते हैं तीनों सेनाओं के सर्वोच्च सेनापति होते हैं। वही भारत में राष्ट्रपति जो होते हैं वो संवैधानिक कार्यकारी प्रमुख होते हैं, जबकि प्रधानमंत्री जो होते हैं वास्तविक कार्यकारी प्रमुख होते हैं। तो इसका जो आंसर जो जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ जो कथन दिया गया उस पर विचार करना है, तो देख लेते हैं। पहला क्या देगा, उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में चीनी क्रांति के नायक सन यात सेन थे, जो कि है, सही है। अगला दिया गया सन यात सेन ने 1905 ईस्वी में तुंग मेंग हुई पार्टी का गठन किए थे, जो कि ये भी सही है। तथा 1911 ईस्वी की क्रांति के बाद चीन में गणतंत्र शासन पद्धति की स्थापना हुई थी, जो कि ये भी सही है। तो एक दो तीन तीनों सही है, इसमें तना उपयुक्त में से कौन सा सही है, तो ये सभी सही है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा।
आगे क्वेश्चन देख लेते हैं, जो कि अगला क्वेश्चन देगा, निम्नलिखित में से किसे पूंजीगत व्यय माना जाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि पूंजीगत व्यय जो है इनमें से किसे माना जाता है? यह जो माना जाता है स्कूल की इमारत का निर्माण करना, यह जो है पूंजीगत व्यय है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा, जो कि अस्थायी परिसंपत्तियों के विकास के लिए सरकार द्वारा किया गया व्यय जो होता है पूंजीगत व्यय कहलाता है। वही पूंजीगत व्यय का उपयोग जो होता है देनदारियों को कम करने हेतु भी किया जाता है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया है स्विट्जरलैंड की राजधानी कौन सी है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि स्विट्जरलैंड की राजधानी जो है वो कहाँ पे है? तो स्विट्जरलैंड की राजधानी जो है बर्न है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया गया निम्नलिखित कार्यों में से कौन से कार्य स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसमें से कौन सा कार्य है जो कि स्थानीय स्वशासन से संबंधित नहीं है? तो देख लेते हैं इसमें कौन सा नहीं है। तो पहला देगा जन स्वास्थ्य जो कि है, अगला देगा स्वास्थ्य का प्रबंधन जो कि ये भी है, तथा अगला स्वच्छता का प्रबंधन जो कि ये भी है, तथा अगला है जन उपयोगी सेवाएं जो कि ये भी है, तथा अगला देगा लोक व्यवस्था का अनुसरण जो कि यह जो है यह नहीं है। तो इसका जो नहीं वाला बताना था, तो इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया है निम्नलिखित में से किसे सामाजिक आधारिक संरचना के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसमें बताना है कि इसमें कौन सा है जिसे सामाजिक आधारिक संरचना के अंतर्गत शामिल नहीं किया जाता है। पहला दिया गया शिक्षा, शिक्षा जो है इसे शामिल किया गया है, तथा अगला है ऊर्जा, ऊर्जा जो है जो कि इसे शामिल नहीं किया गया है, तथा अगला दिया आवास, आवास जो है इसे भी शामिल किया गया है, तथा अगला है परिवहन, परिवहन जो है इसे भी शामिल नहीं किया गया, तथा अगला दिया स्वास्थ्य, स्वास्थ्य जो है इसे भी शामिल किया गया है। तो इसमें नहीं वाला बताना है, तो इसमें दो और चार को नहीं शामिल किया गया, तो इसका जो आंसर जो जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया है संसद आदर्श ग्राम योजना जो के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ जो कथन दिया गया उस पर विचार करना है, तो दिया गया कि संसद आदर्श ग्राम योजना के संबंध में दिया गया, तो देख लेते हैं इसमें क्या दिया गया। पहला जो दिया गया है जो कि इस योजना के अंतर्गत भारत के संसदों को एक गांव की पहचान करने और विकसित करने का प्रावधान किया गया, जो विकसित करने का प्रावधान किया गया, जो कि ये सही दिया गया है। आगे क्वेश्चन देख लेते हैं, जो कि दिया गया कि इस योजना के अनुसार कोई संसद स्वयं का अथवा पति पत्नी के गांव को गोद नहीं ले सकता है, जो कि ये भी सही दिया गया। तो इसमें एक और दो दोनों सही है, तो इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया गया 1944 ईस्वी में गांधीवादी योजना को किसने प्रतिपादित किया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि 1944 ईस्वी में गांधीवादी योजना को किसने प्रतिपादित किया था? तो यह जो प्रतिपादित जो किया गया था वह श्रीमन नारायण अग्रवाल द्वारा। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा, क्योंकि गांधीवादी योजना जो है विकेंद्रीकृत आर्थिक संरचना पर आधारित है।
आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया पंजाब में वर्षा का कारण बनने वाले भूमध्य सागर से उत्पन्न होने वाले शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात से किस फसलों को लाभ होती है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि पंजाब में वर्षा के कारण बनने वाले भूमध्य सागर से उत्पन्न होने वाले शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात जो आता है उससे कौन सी फसल लाभ लाभान्वित होती है? यह जो फसल जो लाभान्वित रबी की फसल जो है उससे फायदा पहुंचता है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा, जो कि पश्चिमी विक्षोभ से शीत ऋतु में वर्षा में रबी फसल को बहुत लाभ मिलता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया ताप्ती नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ताप्ती नदी जो है उसका उद्गम स्थल कहाँ पे है? यह जो है सतपुड़ा है। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा, जो कि ताप्ती नदी मध्य प्रदेश के बैतूल जिले में महादेव की पहाड़ी के दक्षिण से निकलती है। जो कि ताप्ती नदी की कुल लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई जो है 730 किलोमीटर है। तथा ताप्ती नदी जो है अरब सागर में गिरती है तथा यह एस्चुरी का निर्माण करती है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि रात्रि के समय आकाश में मौजूद सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि रात्रि के समय आकाश में मौजूद सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो सबसे चमकीला ग्रह जो है शुक्र है। इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि भारत सरकार ने नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का गठन किस वर्ष किया गया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का गठन जो है भारत सरकार द्वारा कब किया गया था? यह जो किया गया था उन्नीस सौ छियासी में किया गया था। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि रीजनिंग का क्वेश्चन है, जो कि रीजनिंग का क्वेश्चन जो है इसका सॉल्यूशन जो है आपको पीडीएफ मिल जाएगा। पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे Telegram चैनल या whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग इक्यानवे नंबर। सोलहवीं शताब्दी में किस भारतीय शासक ने चांदी का सिक्का जारी किया और इसे रुपया का नाम दिया? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि सोलहवीं शताब्दी में कौन से भारतीय शासक थे जिन्होंने चांदी का सिक्का जारी किया और उसे रुपया नाम दिए थे? तो यह जो शासक जो थे यह शेर शाह सूरी थे। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, क्योंकि शेर शाह ने 178 ग्रेन का चांदी का रुपया और 380 ग्रेन के तांबे का दाम चलवाए थे। क्योंकि शेरशाह का बचपन का नाम क्या था? तो शेरशाह का बचपन का नाम जो था फरीद खां था। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया भारतीय संविधान के किन दो अनुच्छेदों में न्यायिक समीक्षा की शक्ति को सर्वाधिक स्पष्ट रूप से व्यक्त किया गया? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि भारतीय संविधान के दो अनुच्छेदों में से कौन है जो न्यायिक समीक्षा की शक्ति को सर्वाधिक स्पष्ट रूप से व्यक्त किया जाता है? तो यह जो व्यक्त जो किया जाता है अनुच्छेद 32 और अनुच्छेद 226 किया जाता है। इसका जो आंसर जगह सी नंबर हो जाएगा, जो कि यह अनुच्छेद 32 जो है इसके अंतर्गत उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा पांच प्रकार का रिट जारी करने का शक्ति है। वही अनुच्छेद 226 जो है, अनुच्छेद 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय हाई कोर्ट के पास पांच प्रकार का रिट जारी करने का अधिकार होता है। जो कि अनुच्छेद 226 के अंतर्गत उच्च न्यायालय जो होता है मौलिक अधिकार के अतिरिक्त अन्य प्रयोजन के लिए भी रिट जारी कर सकता है। इसका जो आंसर जो है सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया तिरानवे नंबर दिया गया कि उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसे 1815 ईस्वी में भारत का पहला सेवियर जनरल नियुक्त किया गया था? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौन से व्यक्ति थे जिन्हें 1815 ईस्वी में भारत का पहला सेवियर जनरल नियुक्त किया गया था? तो यह जो नियुक्त जो किया गया था वह कॉलिन मैकेंजी को। इसका जो आंसर जगह डी नंबर हो जाएगा। जो कि हॉल्ट मैकेंजी जो थे वो भारत में मालवाड़ी प्रणाली के जनक माने जाते हैं, जो कि मालवाड़ी प्रणाली जो है पंजाब और पश्चिमोत्तर भारत में लागू किया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया मालवा के पठार के उत्तर पश्चिम में स्थित पर्वत श्रृंखलाओं को डैश कहा जाता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि मालवा के पठार के उत्तर पश्चिम में स्थित पर्वत श्रृंखलाओं को किस नाम से जाना जाता है? यह जो जाना जाता है अरावली नाम से। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया इंडियन एसोसिएशन की स्थापना कब हुई थी? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि इंडियन एसोसिएशन की स्थापना जो है वो कब किया गया था? यह जो किया गया था अठारह सौ छिहत्तर ईस्वी में। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा, जो कि किसके द्वारा किया गया था? तो इसकी स्थापना जो है सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस के द्वारा किया गया था। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया गया ऊंचाई पर रहने वाले व्यक्तियों के ऊतकों एवं रक्त में ऑक्सीजन की कम सांद्रता के कारण डैश होता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ऊंचाई पर जाने पर या जो ऊंचाई पर रहते हैं उन व्यक्तियों में ऊतकों में एवं रक्त में ऑक्सीजन की कम सांद्रता के कारण क्या होता है? तो इसकी कम जो कारण जो होता है कम वायुमंडलीय दाब। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि पृथ्वी की सतह से ऊपर जाने पर वायुमंडलीय दाब जो होता है वो घट जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया गया है सजीवों के वर्गीकरण की मूल इकाई को क्या कहा जाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि सजीवों के वर्गीकरण के मूल इकाई को किस नाम से जाना जाता है? यह जो कहा जाता है जाति। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया है किसी व्यक्ति द्वारा अपना पूर्ण प्रतिबिंब देखने हेतु समतल दर्पण की न्यूनतम लंबाई कितनी होनी चाहिए? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि कोई व्यक्ति है जो अपना पूर्ण प्रतिबिंब देखने हेतु समतल दर्पण की न्यूनतम लंबाई कितना होना चाहिए? यह जो होना चाहिए यह व्यक्ति की लंबाई की आधी होनी चाहिए। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि समतल दर्पण जो होता है किसी वस्तु का प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतना ही दूरी पर बनता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने रखी रहती है। जो कि समतल दर्पण जो होता है प्रतिबिंब काल्पनिक वस्तु के बराबर और पार्श्व उल्टा बनता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया है कि एक स्टेथोस्कोप में हृदय की धड़कन की ध्वनि स्टेथोस्कोप नली में गमन करती है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि एक स्टेथोस्कोप में हृदय की धड़कन की ध्वनि जो होता है स्टेथोस्कोप नली में गमन करती है। यह जो करती है वो नली में बार बार परावर्तन द्वारा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। क्योंकि यही क्वेश्चन पूछ जाएगा कि स्टेथोस्कोप के आविष्कारक कौन थे, तो इसके आविष्कारक जो थे रेने लेनेक थे। आगे क्वेश्चन देखते हैं, जो कि सौ नंबर क्वेश्चन दिया गया दिया गया निम्नलिखित में से कौन से कैल्शियम कार्बोनेट का एक रूप नहीं है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। कैल्शियम कार्बोनेट के एक रूप इनमें से कौन सा नहीं है, मतलब इसमें कौन सा गलत दिया गया है? तो देख लेते हैं। पहला देखिए खड़िया जो कि है, अगला देखिए जिप्सम। जिप्सम जो होता है वह सामान्य रूप से कैल्शियम सल्फेट है, तो इसका जो आंसर जो हो जाएगा कैल्शियम कार्बोनेट दिया गया, तो इस वजह से यह नहीं हो जाएगा।
इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। जो कि क्वेश्चन पूछ देगा कि जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है, तो इसका रासायनिक सूत्र हो जाता है C A S O four into two H two O होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं, दिया वाहनों में पीछे के दृश्य को देखने के लिए लगे दर्पण द्वारा आवर्धन होता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि वाहनों के पीछे दृश्य को देखने के लिए लगे दर्पण जो होता है उसका आवर्धन कितना होता है, तो यह जो आवर्धन जो होता है यह एक से कम होता है। इसका जो आंसर हो जाएगा ए नंबर हो जाएगा। वाहनों के पीछे के दृश्य को देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग किया जाता है, तो यह जो प्रयोग किया जाता है उत्तल दर्पण का। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है प्राकृतिक मोती है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि प्राकृतिक मोती जो होता है वो कौन सा होता है, यह जो होता है एक मोलस्का होता है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। अलवणीय जल में तथा कुछ नम भूमि में पाए जाते हैं, जो कि मोलस्का संघ के जीव जो होते हैं रक्त प्राय रंगहीन होता है। इसके रक्त कैसा होता है, तो रंगहीन होता है, बिना कलर का होता है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया निम्न में से ट्रांजिस्टर का कौन सा भाग अल्पमत अपमिश्रित होता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ट्रांजिस्टर का कौन सा भाग है जो अल्पमत अपमिश्रित होता है, तो यह जो होता है इसका सही आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, आधार हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है कोई यात्री किसी गतिमान रेलगाड़ी में एक सिक्का उछालता है जो उसके पीछे गिरता है, इसका यह अर्थ है कि रेलगाड़ी की गति डैश है। तो बताइए इसका क्या हो जाएगा कि यदि कोई यात्री किसी गतिमान रेलगाड़ी में बैठकर सिक्का उछालता है तो उसके सिक्का जो होता है पीछे की ओर गिरता है। इसका अर्थ क्या होता है, तो इसका अर्थ जो होता है कि जो गाड़ी जो है वो त्वरित है। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है सोडा लाइम की एक बोतल को गर्दन से पकड़ा गया है और उभयधर वृत्त से तेजी से घुमाया गया है। बोतल के किस भाग के निकट बुलबुले एकत्र होंगे? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि सोडा लाइम की एक बोतल को गर्दन से पकड़ा गया है और उभयधर वृत्त में तेजी से घुमाया गया है। बोतल के किस भाग के निकट बुलबुले एकत्र होंगे? तो यह जो एकत्र जो होगा वह गर्दन के निकट होगा। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। जो कि आगे जो क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि रीजनिंग का क्वेश्चन दिया गया, जो कि इसका सॉल्यूशन जो आपको पीडीएफ में जाएगा। पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे Telegram चैनल या whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि 121 नंबर जो क्वेश्चन दिया गया दिया गया है कि मानव शरीर में आरबीसी का क्या कार्य है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि मानव शरीर जो है इसमें आरबीसी का मुख्य कार्य क्या होता है, तो इसमें आरबीसी का मुख्य कार्य जो होता है वह शरीर की कोशिकाओं को ऑक्सीजन प्रदान करना। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि सबसे अधिक एवं सबसे कम जीन्स वाले मानव गुणसूत्र हैं क्रमशः। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि सबसे अधिक और सबसे कम जीन्स वाले मानव गुणसूत्र कौन से होते हैं, तो यह जो होता है इसका सही आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, गुणसूत्र एक एवं वाई होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया निम्नलिखित में से किस उपकरण का उपयोग प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित करने के लिए किया जाता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। इसमें से कौन से उपकरण है जिसका उपयोग जो होता है प्रत्यावर्ती धारा को दृष्ट धारा के परिवर्तन करने के लिए किया जाता है? तो यह जो किया जाता है इसका सही आंसर हो जाएगा दृष्टकारी हो जाएगा, ये रेक्टिफायर होगा, इसका जो आंसर जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं, उस गैस का नाम बताइए जो वीक टाइप लाइटर में भरी जाती है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। वह गैस कौन सा है जो कि वीक टाइप लाइटर में भरा जाता है? यह जो हो जाएगा वह ब्यूटेन हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, जो कि एलपीजी में मुख्यतः प्रोपेन, नॉर्मल ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन होता है, जो कि एलपीजी में दुर्गंध के लिए इथाइल मर्केप्टाइन मिलाया जाता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो दिया है आधुनिक पीरियोडिक टेबल में सिलिकॉन को डैश और डैश के बीच रखा गया। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि आधुनिक जो पीरियोडिक टेबल है उसमें सिलिकॉन के किसके किसके बीच रखा गया? तो यह जो रखा गया है एल, ए, एल और पी के बीच में रखा गया। इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया कि ऑस्टियोसाइट पाए जाते हैं। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि ऑस्टियोसाइट जो है वो कहाँ पे पाए जाते हैं? यह जो पाए जाते हैं वो अस्थि में। इसका जो आंसर जगह ए नंबर हो जाएगा कि जो कि अस्थि जो होता है एक ठोस, कठोर और मजबूत संयोजिक ऊतक होता है, जो कि अस्थि जो होता है तंतुओं और मैट्रिक्स का बना होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया है, अठारह वोल्ट की बैटरी से जलने वाले एक विद्युत बल्ब तीन एम्पियर विद्युत धारा लेता है, तो बल्ब का प्रतिरोध क्या हो जाएगा? तो बल्ब का प्रतिरोध जो हो जाएगा छः ओम हो जाएगा। इसका जो आंसर जाएगा ए नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया गया, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिसने इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया था कि इलेक्ट्रॉन एक धन आवेशित गोले में धंसे हुए सेट होते हैं। तो ये बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। कौन से वैज्ञानिक थे जिन्होंने बताए थे कि यह प्रतिपादन किए थे कि इलेक्ट्रॉन एक धन आवेशित गोले में धंसे हुए एनोड एम्बेड होता है? तो यह जो किया गया था यह हो जाएगा जे जे थॉम्सन द्वारा। इसका जो आंसर जाएगा बी नंबर हो जाएगा, क्योंकि थॉम्सन के अनुसार परमाणु एक ठोस गोला है जिसमें संपूर्ण द्रव्यमान और धन आवेश एक समान रूप से वितरित होते हैं, जिसमें से बीच बीच में ऋण आवेश एक प्रकार का व्यवस्थित होता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि अगला क्वेश्चन दिया है एक सौ उनतीस नंबर जो कि दिया गया, निम्नलिखित में से किस बल की प्रकृति विद्युत चुंबकीय नहीं होता है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि कौन से बल की प्रकृति है जिसमें विद्युत चुंबकीय नहीं है? यह जो जाएगा पिंड की भार, इसका जो आंसर जाएगा बी नंबर हो जाएगा, क्योंकि भार वह बल है जिसमें किसी वस्तु की पृथ्वी अपने केंद्र की ओर खींचता है। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया अस्पतालों से निकलने वाले जैविक कचड़े के निपटारा का सबसे अच्छा तरीका क्या है? बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि जो अस्पतालों से निकलने वाले जैविक कचड़े जो हैं इन्हें निपटान को सबसे अच्छा तरीका क्या है? तो इसका सबसे अच्छा तरीका जो है यह भस्मीकरण है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया गया प्रिंट सेटिंग का निम्न में से कौन से विकल्प एम एस वर्ड तीन में केवल विशिष्ट पृष्ठों को चुनने के लिए उपयोग किया जाता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि प्रिंट सेटिंग का निम्न से कौन सा विकल्प है जो एम एस वर्ड तीन सौ पैंसठ में केवल विशिष्ट पृष्ठों को चुनने के लिए उपयोग किया जाता है? यह जो किया जाता है कस्टम प्रिंट्स का, इसका जो आंसर जगह बी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया मध्य कर्ण में इनमें से कौन सी हड्डी नहीं पाया जाता है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि मध्य कर्ण जो होता है उसमें कौन सी हड्डी नहीं पाई जाती है। तो देख लेते हैं, पहला देखें मेलियस जो कि पाया जाता है, अगला दिया गया इनकस जो कि ये भी पाया जाता है, तथा अगला दिया स्टेपस जो कि ये भी पाया जाता है, तथा अगला है हेमेट। हेमेट जो है जो कि मध्य कर्ण में नहीं पाया जाता है, तो इसमें नहीं वाला ही बताना था, तो इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया डोलन करते लोलक का गोलक 100 सेकंड में मध्य बिंदु से 100 बार गुजरता है, तो लोलक का आवर्तकाल है, तो लोलक का आवर्तकाल जो हो जाएगा दो सेकंड हो जाएगा। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि स्वतंत्र नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर सकते हैं। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि स्वतंत्र नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कर सकते हैं, यह जो किया जा सकता है नॉस्टॉक शैवाल के द्वारा जो कि सही है। अगला है एजोटोबैक्ट्रल जीवाणु के द्वारा जो कि ये भी सही है, तथा अगला है राइजोबियम जीवाणु के द्वारा जो कि ये भी सही है। तो इनमें से सभी सही है, इसका जो आंसर हो जाएगा डी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया है विश्वव्यापी वेब पर सबसे अधिक प्रयुक्त की जाने वाली दूसरे स्थान वाली भाषा है। बताइए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा कि विश्वव्यापी वेब जो है पर सबसे अधिक प्रयुक्त की जाने वाली दूसरी स्थान वाला भाषा कौन सा है? तो दूसरे स्थान वाला जो भाषा जो है चीनी है। इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। जो कि वेब के विकास में सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाले भाषा कौन सा है? तो जावा स्क्रिप्ट है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन देखते हैं जो कि रीजनिंग का क्वेश्चन दिया गया, जो कि इसका सॉल्यूशन जो आपको पीडीएफ मिल जाएगा। पीडीएफ पाने के लिए आप मेरे Telegram चैनल या whatsapp group से जुड़ के ले सकते हैं, जो कि लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल में बेल आइकन है जिसको जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो डाले तो आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो। और वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।